जी आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। और आज हम इस वीडियो में आप सभी लोगों को bihar deled 1st year session 2023 से 25 के बच्चों के लिए Guessing Question Paper F-1 का लेकर आया हूं। और पेपर F-1 में आपको हम Unit-1 के गेसिंग क्वेश्चन कराने वाले हैं, क्योंकि आपके यूनिट वाइज जो है पढ़ाई हो रहे हैं तो यूनिट वाइज भी जो है गेसिंग क्वेश्चन चलेंगे। तो अभी आप सभी लोगों को हम पेपर आपका F-1 जिसमें समाज शिक्षा और पाठ्यचर्या की समझ के बारे में पढ़ना है, इसके गेसिंग क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि यह जो गेसिंग क्वेश्चन है यह आपके एग्जाम व्यू से काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है। ज्यादा क्वेश्चन होंगे नहीं, 7 से 8 प्रश्न आपके Unit-1 में आपको मिलेंगे और वही प्रश्न को आपको पढ़ना है। जब जितना पढ़ ले उतना बेस्ट है और एग्जाम में आपको यहीं से देखने को मिलेगा। मैं आपको बता दूं जितने भी प्रश्न हैं यहाँ पर मैं कराने वाला हूँ, ये सारे प्रश्नों का उत्तर मैं नहीं बताने वाला हूँ, केवल मैं प्रश्न आपको बताऊंगा और इस प्रश्न का उत्तर आपको जो है खुद ढूंढना है सबसे पहले, और उसके बाद मैं कुछ दिनों बाद जो है ये सारे प्रश्नों का उत्तर के साथ आपको हम पीडीएफ प्रोवाइड करवाएंगे। तो ये आपके लिए बेस्ट इसलिए रहेगा ताकि आप लोग भी जो है, मैंने आपको क्लासेस दे दिया, आपको मैंने समझा दिया, अब इसको मैंने गेसिंग क्वेश्चन भी करवा दिया, अब इसको लिखने का काम आपका रहेगा क्योंकि एग्जाम में आप लिखिएगा, बाकी मैं इसको लिखा लिखा है तो आपको जो है दे दूंगा, परेशान नहीं होना है। ओके, चलिए हम प्रश्न के ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये आपका जो है प्रश्न है, यहाँ पर आगे देख सकते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि आपका जो ये पेपर है समाज शिक्षा और पाठ्यचर्या की समझ, इसके Unit-1 को हम जो है ले रहे हैं क्योंकि आपका कंप्लीट है, बाकी आपका Unit-2 भी बहुत जल्द हो जाएगा, तो परेशान नहीं होना है, समझ गए ना। और इसमें हम टोटल आपको जो है 7 से 8 प्रश्न करवाएंगे। ये सारे प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, 7 से 8 जो है आपके प्रश्न रहेगा जो कि एग्जाम व्यू से काफी महत्वपूर्ण है, समझ गए। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा पहले प्रश्न के ऊपर। तो पहला प्रश्न आपका बोल रहा है कि समाजीकरण की प्रक्रिया को स्पष्ट करें, और ये प्रश्न आपका जो है 2019, 20, 22 और आपके 23 में पूछा हुआ प्रश्न, देख सकते हैं काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि समाजीकरण की प्रक्रिया को स्पष्ट करें। हमने आपको बताया था कि समाजीकरण क्या होता है और इसकी प्रक्रिया कैसे होती है। हम सभी लोग जानते हैं कि बच्चा जन्म लेता है, जन्म लेने के बाद माता पिता, परिवार, मित्र, समाज, शिक्षक, विद्यालय, ये सभी जो है समाजीकरण की भूमिका में अपनी महत्वपूर्ण जो है भूमिका निभाते हैं। वही बातें हैं कि प्रक्रिया कैसे होती है, तो पहले माता पिता के पास होता है, फिर परिवार में, फिर मित्र में, फिर समाज में, फिर आपके शिक्षक, फिर विद्यालय, ऐसे उनका समाजीकरण स्टेप बाय स्टेप जो है होता है। मैंने आपको पढ़ाया है, इसका आंसर लिखने का प्रयास कीजिएगा, समझ गए। अगला यहाँ पर आपका प्रश्न है दूसरा नंबर, देखिएगा ये दूसरा नंबर प्रश्न आपका बोल रहा है कि सभी समाज के लिए बच्चों का बचपन महत्वपूर्ण होता है, क्यों, स्पष्ट करें। 2021 में पूछा हुआ प्रश्न है, बताइएगा। और ये भी प्रश्न मैंने आपको बताया है कि जितने भी समाज है उन समाज में जो है बच्चों का बचपन जो है काफी महत्वपूर्ण होता है। आपको बताना है वही कि बच्चों का बचपन क्यों महत्वपूर्ण होता है, स्पष्ट करें। हम सभी लोग जानते हैं कि किसी भी व्यक्ति का बचपन जो होता है सुनहरा काल होता है, और उसी काल में जो है बालक जो है आनंद जीवन जीता है, साथ ही साथ जो है वह क्या करता है, वह दूसरे के ऊपर आश्रित होता है और जो बालक का बचपन होता है उसी स्टेज में बालक का शारीरिक और मानसिक जो है विकास जो है तीव्र गति से होता है। तो बालक का बचपन जो है इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि अगर हम छोटे उम्र में बच्चों के देखभाल या उनके पौष्टिक भोजन या उनके शारीरिक और मानसिक जो है विकास के ऊपर जोर नहीं देते हैं, यानी कि ध्यान नहीं देते हैं, तो उनका विकास जो है प्रभावित हो जाएगा और इन फ्यूचर में वह बालक का भविष्य जो है खराब हो जाएगा। इसलिए जो है बालक का बचपन महत्वपूर्ण होता है। प्रत्येक समाज में रहने वाले बच्चों का बचपन महत्वपूर्ण होता है। लिख लीजिएगा, समझ गए। चलिए अगला यहाँ पर आपका थर्ड नंबर प्रश्न है और ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा, यहाँ ध्यान दीजिएगा। समाजीकरण क्या है, उसकी अवधारणा एवं विभिन्न संदर्भों को स्पष्ट करें। ये प्रश्न आपका जो है 2020, 2021 और 2022 में पूछा हुआ है। अब ये प्रश्न आप कर नहीं लीजिएगा कि समाजीकरण क्या है, ये तो मैंने आपको बता दिया है। उसकी आवश्यकता, आवश्यकता बोलिए, अवधारणा बोलिए, महत्व बोलिए, वही बात है। उसकी अवधारणा एवं जो है विभिन्न संदर्भों की बात करें। अब ये आवश्यकता कहने का मतलब है ना कि आवश्यकता के ऊपर हम सभी लोग, सॉरी अवधारणा है, अवधारणा का मतलब ही होता है भाई सब, इसकी आवश्यकता के ऊपर, समझ गए, इसका महत्व क्या है, ये सारी बातें आपको जो है लिखना होगा समाजीकरण को लेकर, समझ गए ना, समाजीकरण को लेकर। और विविध संदर्भों को स्पष्ट करें। अभी विविध संदर्भ कहने का मतलब है कि समाजीकरण का जो विभिन्न संदर्भ है कैसे है, माता पिता हो गए, परिवार हो गया, मित्र हो गया, समाज हो गया, शिक्षक हो गए, विद्यालय हो गए, ये सभी जो है विभिन्न संदर्भ है जहां पर बालक का समाजीकरण जो है बेहतर तरीके से होता है, स्टेप बाय स्टेप होता है, उसी के बारे में आपको लिखना है। ये प्रश्न क्लियर है? चलिए, और सारे प्रश्नों का उत्तर आपको लिखना है, ये नहीं कि मेरे भरोसे बैठे रहना, नहीं, आपको पहले खुद लिखना है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा, समझ गए। आइए प्रश्न संख्या फोर की बात करते हैं। देखिएगा, प्राथमिक एवं द्वितीय समाजीकरण को उदाहरण के साथ स्पष्ट करें। 2019, 2022 और 2023 में पूछा हुआ प्रश्न है, बताइएगा। प्राथमिक एवं द्वितीय समाजीकरण को उदाहरण के साथ स्पष्ट करें। ये मैंने आपको बताया है कि प्राइमरी सोशलाइजेशन क्या होता है, सेकेंडरी सोशलाइजेशन क्या होता है, और ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। समाजीकरण जानते हैं, समाजीकरण को दो प्रकार में बांटा, बांटा, बांटा गया है। पहला आपका जो है प्राथमिक और दूसरा आपका जो है द्वितीय, यानी कि आपका प्राथमिक समाजीकरण, द्वितीय समाजीकरण। प्राथमिक समाजीकरण जो है माता पिता और परिवार की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। द्वितीय समाजीकरण में आपका मीडिया और स्कूल और शिक्षा की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। तो उसी के साथ आपको एग्जाम्पल के साथ स्पष्ट करना है, और ये प्रश्न जो है कई बार पूछा हुआ है और काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये आपका Unit-1 का, समझ गए ना। चलिए अगला यहाँ पर आपका पांच नंबर प्रश्न है, और ये भी प्रश्न आपका काफी इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। ये बोला गया है कि बच्चों के समाजीकरण में माता पिता, परिवार, फिर आपका जो है पड़ोस, जेंडर, मित्र मंडली और समन्वय समूह एवं समुदाय की भूमिका का वर्णन करें। ये 2019 में, 20 में और ये आपका 21 में प्रश्न पूछा हुआ है, और ये भी प्रश्न आपका काफी महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। यहाँ से ये सारे प्रश्नों को एक ही में ले लिया है, बट मैं आपको बता दूं यहाँ से प्रश्न आपका बहुत सारा निकलेगा कि बच्चों के समाजीकरण में माता पिता की भूमिका स्पष्ट करे, बच्चों के समाजीकरण में माता पिता के शिक्षा की भूमिका के स्पष्ट करे, बच्चों के समाजीकरण में समाज और पड़ोस की भूमिका स्पष्ट करे। ये प्रश्न पूछेगा, काफी महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। ये प्रश्न आ रहा है एकदम कंफर्म, ये आएगा आपको, समझ गए। चलिए।
अगला देखिएगा, ये यहाँ पर जो है सिक्स नंबर प्रश्न है और ये सिक्स नंबर प्रश्न को देखिएगा कि बच्चों के समाजीकरण को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारकों का वर्णन करें। यहीं तक प्रश्न है, ये थोड़ा एक प्रश्न जो है इसमें इंगेज हो गया। यहाँ से दूसरा प्रश्न है, यहाँ से क्या है आपका जो है दूसरा प्रश्न, ये प्रश्न संख्या आपका जो है ये सेवन नंबर यहाँ से है, सेवन नंबर है और ये प्रश्न संख्या आपका आठ है, आठ प्रश्न है, समझ गए ना। ये प्रश्न क्या बोल रहा है, बच्चों के समाजीकरण को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारकों का वर्णन करें। हम सभी लोगों ने बताया है, पहले आपको समाजीकरण लिखना है, फिर समाजीकरण को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारक हैं, माता पिता, पड़ोस, वातावरण, आपके पौष्टिक भोजन, स्वास्थ्य, शारीरिक खेल कूद, बच्चे, ये सभी हैं, समझ गए ना। मैंने आपको बताया है कौन कौन से कारक है, समझ गए ना। वो सारे कारकों को आपको एग्जाम्पल के साथ स्पष्ट करना है, यही आपका प्रश्न है। अगला यहाँ पर आपका सेवन नंबर प्रश्न यहाँ पर देखिएगा कि परिवार की पालन पोषण शैलियां का बच्चों के समाजीकरण पर क्या प्रभाव पड़ता है, बताइए। यह प्रश्न 19 में, 20 में और 21 में पूछा हुआ प्रश्न है, काफी महत्वपूर्ण है। आपको बताना है कि बच्चों के समाजीकरण के ऊपर जो है माता पिता के पालन पोषण की शैलियां जो है कैसे मतलब भूमिका निभाता है, यानी कि परिवार की पालन पोषण शैलियां का बच्चों के समाजीकरण पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो मैंने आपको बताया है कि बच्चों के समाजीकरण के ऊपर जो है माता पिता का जो पालन पोषण होता है या परिवार का जो पालन पोषण शैली होता है ना, वो गहरा प्रभाव पड़ता है। हम सभी लोग जानते हैं कि अगर हम बच्चों को जितना बेहतर ध्यान देंगे उतना बच्चों का बेहतर जो है भविष्य बनेगा, उतना बेहतर जो है बच्चों का समाजीकरण होगा। हम सभी लोग ये भी जानते हैं कि जिस प्रकार के आपके माता पिता होंगे उसी तरह बच्चों के ऊपर जो है प्रभाव पड़ता है। हमने आपको बताया था ना कि अगर बच्चों को पौष्टिक भोजन नहीं दिया जाए या बच्चों का पालन पोषण शैलियां जो है बेहतर नहीं रखा जाए तो बच्चों का भविष्य और बच्चों का समाजीकरण जो है पूरी तरीके से प्रभावित हो जाएगा। साथ ही साथ हमने ये भी आपको एग्जाम्पल बताया था कि अगर आपके माता पिता अच्छे हैं तो बच्चों के ऊपर जो है अच्छा प्रभाव पड़ता है, अगर आपके माता पिता बुरे हैं तो बच्चों के ऊपर जो है बुरा प्रभाव पड़ता है। ये सारी बातें मैंने आपको बताया है, तो वही बातें आपको यहाँ पर लिखना है कि पालन पोषण शैलियां कैसे होता है। एग्जाम्पल भी दे सकते हैं कि एक राम है, एक मोहन है। मोहन के माता पिता गुंडे हैं तो गुंडे निकले वो, राम के माता पिता अच्छे हैं तो अच्छे निकला, वही बात है। इस तरह आप लिख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न जो कि अंतिम प्रश्न Unit-1 का देखिएगा कि बच्चों के समाजीकरण में उनके परिवेश और पड़ोस की भूमिका का स्पष्ट कर समझाइए। 2019 में पूछा हुआ प्रश्न है। अब ये भी वही बात हो गया कि बच्चों के समाजीकरण में परिवेश और पड़ोस की भूमिका क्या है। हम सभी लोग जानते हैं कि बालक जहां रहता है वहां का वातावरण, वहां का आसपास का जो परिवेश है, जो पड़ोस है, वो बेहतर होगा तो बालक का समाज समाजीकरण बेहतर होगा, नहीं तो अगर बुरा होगा तो बुरा होगा। इसके बारे में आपको डिफाइन करते हुए लिखना है। और ये जो 8 प्रश्न है ये काफी महत्वपूर्ण है आपके Unit-1 से, और यहीं तक जो है आपका खत्म होता है Unit-1। और जितने भी प्रश्न मैंने यहाँ पर आपको बताया है ये सारे प्रश्नों का उत्तर आपको खुद लिखना है पहले, और बाद में मैं इसको आपको लिखवा दूंगा एक एक करके, टेंशन नहीं लेना है। साथ ही साथ इसका पीडीएफ मैं ग्रुप में डलवा दूंगा। आशा करते हैं कि आप सभी लोगों को पेपर F-1 बच्चों जो आपका पेपर F-1 है समाज शिक्षा और पाठ्यचर्या की समझ, इसके Unit-1 में आप सभी लोगों को समाजीकरण के महत्वपूर्ण बिंदुओं के ऊपर जानना था, वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने करा दिया। आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और जाने से पहले आप सभी लोगों से निवेदन है कि इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। धन्यवाद। Okay, take care.